Hello friends, welcome to my channel Swadeshi creativity. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिल्कुल नए नए हैंडमेड बास्केट का डिज़ाइंस, बिल्कुल लेटेस्ट आइडियाज़, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइंस, बहुत ही प्यारा प्यारा डिज़ाइंस है। बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर डिज़ाइन किया गया है बास्केट पे, जिसकी वजह से ये और भी खूबसूरत लग रहा है। फ्रेंड्स, आज साल का लास्ट डे है और कल से नया साल शुरू हो रहा है, तो नए साल में मैं आपके लिए नए नए डिज़ाइंस का, बास्केट का डिज़ाइंस लेकर आई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नए वीडियो अपलोड करें तो इसकी सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने सभी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आप व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, किसी भी सोशल साइट पे मेरे वीडियो को शेयर कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो देखते रहिए हमारी आज की इस वीडियो को और इन्जॉय कीजिए। वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइंस दिखाए गए हैं। अगर आप बास्केट आपको बनाने आती है तो आपके लिए बेस्ट आइडियाज़ है। ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होगी। आप बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइंस के बास्केट बना सकते हैं इस वीडियो को देखकर। घर में फ्रूट या वेजिटेबल्स या कोई भी चीज़ रखने के लिए बहुत ही बेस्ट आइडियाज़ है, बहुत सुंदर दिखेंगे। और इस तरह की हाथ से बनी हुई बास्केट जल्दी ख़राब भी नहीं होती है और बहुत ही सुंदर दिखती है। तो अगर आपको बास्केट बनानी आती है तो आप इस तरह का बास्केट ज़रूर बनाइए, या फिर आप किसी से बनवा सकते हैं। गांव में जो पुराने ज़माने के लोग हैं, दादी नानी, उनको तो ज़रूर आती है, तो उनसे आप बनवाइए या फिर किसी रिश्तेदार से आप बनवा सकते हैं। इस तरह की बास्केट मूज घास का नाम है, मूज से बनाई जाती है।
अगर आप शहर में रहते हैं तो आप इसके अंदर प्लास्टिक की रस्सी का भी यूज कर सकते हैं और फिर ऊपर से आप अलग-अलग कलर के प्लास्टिक की गोनी यूज करके बना सकते हैं। प्लास्टिक की गोनी का सूत निकाल कर या फिर ऊन से भी इस तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैं फिर मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.